हेलो फ्रेंड्स आपका अपना दोस्ट डॉक्टर ईश्कमार हंडा आयुरुवेधिक अडवाइजर हैपी हाल्थ इंडिया से फ्रेंड्स जो आज हम प्रॉडक्ट डिसकस करने वाले हैं वो एक एचा-चाई की शान है और मान है जिसको हम लोग इम्यूनों के नाम से जानते हैं फ्रेंड्स यह एक ऐसा जबर्दर सप्लिमेंट है आपके इम्यूनिटी की ताकत को बढ़ाने के लिए उसकी पंपिंग को अपग्रेड करने के लिए आपको आपकी शरीर को अनेकों बिमारियों से बचाने के लिए वो क्यों ऐसा काम करता है मैं आपको उसके ओपर ग् क्योंकि हमने हल्दी का जो काम करने वाला तत्व है जिसको हम लोग कर्क्यूमिन कहते हैं उसका इस्तिमाल किया है दूसर नमबर पे जो इसमें लसुन है लसुन में एक एलिनियम नाम का एक उद्रती पदार्थ होता है जो कि आपकी immunity को बढ़ाता है हमने उसका इस्तिमाल किया है और अद्रक के जो maximum extract है वो हमने निकाला है इन तीनों को हमने एक oil base में एक capsules develop किये हैं जिसको हम लोग ने नाम दिया है immuno फ्रेंज हम मैं एक एक करके विबरन दूँगा कि क्यों ये best है market से जो हल्दी है टर्मरिक है जिसके अंदर करक्यूमे नाम का इलकलॉइड है वो आपके अंदर आपके cells को ताकत परदान करता है आपके अंदर bacteria जो infection है जो virus का infection है या जो protozo infection है उनको ख़देर के बाहर निकाल देता है आपके जो श्रीर की ताकत है बिमारियों से लड़ने की उसको बढ़ाता है क्योंकि अगर आपके श्रीर की ताकत बिमारियों से लड़ने की अच्छी होगी तो कोई वे नजदीक का infection आपको तंग नहीं कर सकता आपके श्रीर को क्षती नहीं पहुंचा सकता, आपके श्रीर को खराब नहीं कर सकता हल्दी की इसमें हमने मातरा लगबग 200 मिलिग्राम रखी है जो की एक अपने आप में परियाबत मातरा है आपको निरोग्य रखने के लिए हल्दी हाट की ब्लॉकेजिस को कम करती है, गठिये की आयो सूजन को कम करती है, पुरानी से पुरानी दर्दों को श्रीट से बाहर निकालती है आप में वाईबादी के समस्याओ उसको खतम करती है, ब्रेन की ब्लॉकजिस को खतम करती है, दिमाग की समर्ण शक्ति को बढ़ाती है, हड्डी और मास पेशों को बलपरदान करती है फ्रेंड्स हल्दी को तो हम माता भी कहाते हैं क्योंकि सदियों से 1000 सलों से इसका इसका इस्पाल हम अपने रिसोई में करते आरहे हैं इवन तक कि जो अमरीका जैसे देश अब उन्होंने भी इसका लोहा मान लिया है और उन्होंने हल्दी को पेटन करने की कोशिश की क्योंकि वहाँ पे चीजे भूलने की बिमारी बहुत जादा थी तो उन्होंने इस चीज को समझा कि इंडिया में कौनसी ऐसी चीज है उनकी की पे सोई में कि उनकी मिम्मरी जो उनकी त equipment है यादाश का कि और क्यों से कर आज करने की आज की मुल्क में सब्सक्राइक में यृवड़ी को हिंदोस्तान में फिसमाल कर दिया है के उसी चीज ही इस्तिमाल करकिया है ऌधरिक फ्रेंट्स अद्रक सदियों से जाना जाता है गटियाबाद को खतम करने के लिए पेट में भूख बढ़ाने के लिए आपके जो टॉक्सिन्स हैं आम हैं उसका पाचन करने के लिए सिरीन को मजबूती देने के लिए नजला रेशा जो खाम ऐसे सब चीजों में हम लोग बच्पन से इसका इस्तमाल करते आ रहे हैं आप सोचिए अगर एक अद्रक होल ऐसा काम करता है तो जब हम अद्रक का काम करने वाला तत्व ही निकार लेंगे तो वो कितना बड़िया तर लॉकिजिस को कम करने के लिए आपके खून का दौरा बढ़िया तरीके से चलाने के लिए इसमें सल्फर नाम का एक पदार्त होता है जो कि अपने आप एक एंटिबाइटिक है जो कि आपके शरीर में आने वाले किसी बेतरा के इंफेक्शन को शरीर से बार खदेर देता है बैक्टीरियल इंफेक्शन हो वाइरस का असर हो किसी बेतरा का जो आपका इम्म्यूनिटी को कम करने वाला जो भी इसमें तत्व है ये गार्लिक उसको खदेर देता है शरीर के बार आपके सेल्स को मजबूती देता है शरीर को नसों को मजबूती देता है खून का दौरा स आज के रूप में मिल रही हैं और उसके सिर्फ डोज है एक कैपसुल सुभा और शान मुझे नहीं लगता कि इम्म्यूनिटी से लेकर श्रीर की जो श्रीर प्रतीरोदक्षमता है उससे रिलेटेड कोई भी पिमारी से बस सकती है आप इसको हाट की ब्लॉंकेजिस में दे सकत कॉड़ों के दर्धों में डे सकते हैं सिर्बद में दे सकते हैं शुगर और बीपी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं जिससे एक श्रीर के अबकवक अंग कराब होते हैं आप उन सब चीज़ों कर सकते हैं इसके साब फिर्यंड्स ये इसका ररिए इक हर घर सदस्य होना हैं इसका कोई side effect नहीं है हम आपको एक संपूर्णता विश्वास दे सकते हैं कि ये product जो भी इस्तिमाल करेगा उसकी आयों में व्रिद्धी अवश्य होगी विश्यकाप cancer के मरीजे उसमें भी यह आप अराम से इस्तिमाल कर सकते हैं आपको लीवर की समस्या उसमें भी इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हैं तो आप हमें हमारी health plan number पर call कर सकते हैं हमें email कर सकते हैं हमारे से ज्यादा ज्यादा दे सके धन्यवाद दोस्तों है एक बस नाम ही गुंजराए